Hello everyone, welcome you all at Loki Sir Unlimited Study Zone शुरुआत कर रहे हैं exemplar problem, class 12th का exemplar problem जो कि सारे exams, KVS, NVS और आपके CUET, Board Examination, NDA के लिए बहुत ही ज़्यादा important है उसके कुछ questions लेते हैं, ओके, तो देखेंगे पहला question लिजा गया है Find the area of the reason bounded by the curve y square equal to 2x भाई साथ, पहला तो parabola गया हुआ है, ओके, अब पहला तो parabola गया हुआ है, मगर ये देखें, इस तरीके का कुछ shape बना दिया, ऐसा बिलकुल नहीं है ऐसा shape आपको नहीं बनाना है, और दूसरा है, x square plus y square equal to 4x x square plus y square equal to 4x, ठीक ना, तो x square plus y square equal to 4x क्या आपके पास में circle है, क्या आपके पास में circle है, तो थोड़ा सा मैं गलत कहूँगा इस diagram को, ऐसा नहीं बनाना चाहिए, देखें, इसके अंदर से parabola आएगा, वो कुछ इस तरीके से आएगा, ओके, और भाई, ऐसे जाएगा, ठीक आपको ये area निकालना है, तो सबसे पहले देख लिए कि parabola circle को कहां cut कर रहा है, अब आप कहेंगे कि ऐसा क्यों circle की circle parabola के अंदर है, ऐसा क्यों नहीं कि circle अंदर हो और parabola बाहर हो, तो आप करके देख लिए, अगर आप ऐसा करेंगे ना, तो सब कुछ गड़बर हो जाएग तो कुछ cut ही नहीं होगा, ओके ना, तो अपनको ये चेक करना है कि भाई ये cut कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, और cut करने के लिए circle को बाहर से जाना पड़ेगा, तब ही तो cut करेंगे ना, तो आईए देखते हैं कि हम लोग check कर लेते हैं कि ये cut कर रहे हैं कि नहीं कर रहे है तो दो situation हमाँ पास दीगे एक y square equal to 2x और 1x square plus y square equal to 4x तो मेरे पास जो बड़ा वाल equation है x square plus y square equal to 4x मैं y square की जगे पर क्या output कर देता हूँ 2x तो यह हो गया x square plus 2x minus 4x equal to कितना 0 यह हो जाएगा अपने पास 2x square whole square हो जाएगा तो देखिए 4x square और 1x square कितना हो गया 5x square और minus का 4x equal to कितना 0 तो x आपने common ले लिया तो x equal to कितना आगया भाई साब यहां से आगया 5x minus कितना equal to 0 तो solve करने पर 1 आगया x equal to 0 और 1 आगया x equal to 4 upon 5 मतलब यहाँ पर x दो value पर parabola काट रहा है 1 0 पर और 1 4 upon 5 पर अच्छा इसकी radius देख लो भाई साब इसकी radius लिए आप देखें तो इसके लिए पहले इसको circle को बनाना पड़ेगा आपको है ना pure form में बनाना पड़ेगा तो x square minus 4x plus y square equal to कितना 0 ठीके ना अब समझो इसकी radius कैसे आएगी तो x square यह है minus का 4x थोड़ा तुम्हीं धर आ जाओ आँगे आओ x square minus plus का 4 एड़ किया यहाँ और यहाँ पर plus का y square यहाँ भी plus का क्या एक्वल टू कितना plus का 4 equal to plus का क्योंकि equal के इस तरब भी 4 equal के इस तरब भी 4 तो यह बनेगा आपने पास क्या x minus 2 का whole square और यह बनेगा y minus 0 का whole square equal to कितना 4 मलब circle का center कितना आएगा 2,0 क्योंकि circle की equation होती है ना भाई लोगों x minus h का square plus y minus k का square बराबर कितना r square तो center होता है h,k तो यहाँ पर center कितना बनेगा 2,0 तो यह मिल गया भाई सब center 2,0 मगर curve जो काट रहा 4,5,4 upon 5 मलब 0 से थोड़ा सा आँगे मलब center आँगे है और curve जो है आपका पीशे काटेगा करव कहा काटेगा पीशे मलब actually देखा जाए तो इसने diagram में सीधे सीधे उपर ले लिया है तो मैं agree नहीं करता हूँ diagram इस तरीके का नहीं जाएगा बलकि लो कितना 4 upon 5 तो बेटा यहां पे जो काटा है इस जगह को हम बोलते हैं क्या 4 upon 5 हाया ना अब देखे बोलो ऊपर कौन है circle ऊपर कौन है circle और नीचे कौन है नीचे है पैरा बुला तो कैसे बनेगा area circle का y circle का y limit कितनी चलेगी 0 से लेके 4 upon 5 यह circle का y उस करोगे और minus 0 से लेके 4 upon 5 किसका y उस करोगे पैरा बुला का y of पैरा बुला ओके और जो आएगा उसको डबल कर देना भाई क्योंकि जो ऊपर है वो नीचे है आ जाओ तो देखते हैं 0 से लेके 0 से लेके 4 upon 5 आ रहा है बट भाई साब लोगे 0 से लेके 2 कर रहे हैं क्यों भाई हमने कोई गलती कर क्या हमारा तो cut point 0,4 upon 5 आ रहा है एक मिनट एक मिनट शायद कोई गलती करी है y square equal to 2x था ओ यार भाई मैं रख भी रहा था 2x आपने square रखवा दिया देखिए y square equal to कितना था 2x था कोई बात नहीं मेरी भी गलती भाई मैंने देखा नहीं तो यहाँ पे इसको फिर से solve करते ह हाँ यह y equal to 2x नहीं है y square equal to 2x है तो अपने point गलत आ गए अपने point क्या हो गए गलत आ गए तो चलो इसको solve कर लेते हैं एक पर फिर से सही कर लेते हैं तो अपने पास y square equal to 2x है तो x square plus 2x और minus 4x हो जागा यह सो no equal to कितना 0 तो x square minus 2x equal to कितना 0 x common लिया x minus 2 equal to 0 यानि x equal to 0 और x डाइग्राम बिल्कुल सही है center b2o और जो यहां से shade कर रहा वो भी क्या है 2x clear हुआ any problem तो center b2o है और जो shade कर रहा वो भी 2 है मतलब diagram बिल्कुल सही बन रहा है अब देखे 0 से लेके 2 तक 0 से लेके 2 तक जो बनी हुए lines यह कभी हो नहीं सकती है तो अपने बास उपर circle चल रहा है तो 0 से लेके 2 तक circle का area यह देखे 0 से लेके 2 तक circle का area बोले यह सो no minus parable का area clear है और यहां पर क्या लगा दिया 2 क्या लगा दिया 2 अब चलिए x minus 2 को क्या माल लेंगे t माल लेंगे तो यह बन जागा अंडरूड a square minus x square formula के लिए आदफ को या देखे चुकर होगा x by 2 under a square minus x square plus a square by 2 sin inverse x upon यह तो बहुत ही बहतरीन question a practice के लिए इसको आप जरूर करिए ठीक ना solution भी आपके सामने दिया हुआ है तो किसी बात की problem होनी नीच चाहिए अच्छे से देखिए solution को और solve कर लिए इसको कर दन को प्रॉल्म नहीं है ठीक है तो इसका अंसरा रहा टू टाइम सो पाई माइनस एट भाई 3 ओके चली अगला क्वेशन देखिए find the area bounded by the curve x y equal to sin x and 0 to 2pi भाई मेरे से इसका अंसर पूछोगे तो मैं सीदे आंसर बोलूँगा कितना बोलूँगा 4 कितना बोलूँगा 4 क्यों बोलूँगा क्योंकि 0 से लेकर 2pi है मतलब यह ऐसा जाएगा बोली हाँ एक लोप का area कितना होता है 2 और दो लोप का area 2 plus 2 कितना हो जाएगा 4 तो यह तो शॉट ट्रिक हो गई अब आईए देखते हैं भाई साब कैसे निकालेंगे इसका अंसर जीरो से लेकर 2pi ग्रा इसलिए उस दुर घटना से बचने के लिए दो डंडे खड़े कर दो क्या लग जाएगा मॉड लग जाएगा बोलो क्लियर है ना तो सबसे बैस तरीका अब देखें इंटेग्रेशन करिए 0 से लेकर पाई तक का एक तरफ और पाई से लेकर 2pi तक का दूसी तरफ और दोनो अगला कोशन देखें ऐसा कोशन हमने बुक्स में भी कहता फाइंड अरिया अब दरीजन बाउंड़ वाइजर ट्रेंगल वूज वर्ट इससस माइनस वन कॉमा वन जीरो कॉमा फाइंट तरी कॉमा टू तो सबसे पहले हम इसकी यह लाइन बनाएंगे बनाएंगे ना ओक अब यह लाइन जो है यह कितना एरिया शेड करेगी एकसस के साथ वो निकालेंगे इसका एरिया और फिर हम इसका एरिया निकालेंगे जब दोनों एरिया निकालेंगे तो दोनों एरिया से जोड़ करके इस लाइन का जो एरिया है थर्ड लाइन का एरिया माइनस कर देंग एरिया आएगा देखे –1 2 0 दूसरा कहाँ 0 से लेके 3 तो एक गई limit –1 से लेके 0 तक गई है मैंनस लेके 0 यहां तक गई है य एकसेस में और फिर इसके बाद एक गई है 0 से लेके 3 एकसेस में 0 से लेके 3 ये टोटल हो गया और जो एरिया बन जाएगा ये वाला पूरा इसमें से हम नीचे वाला एरिया मतलब 0 से लेके 3 तक का एरिया स्वारी, माइनस 1 से लेके 3 तक का एरिया क्या कर देंगे? माइनस कर देंगे, क्या कर देंगे? माइनस कर देंगे तो भाई साब इसमें माइनस करते हुए दिखाया है क्या Find the area of the reason bounded by the triangle तो एक है limit अबने पास माइनस 1 से 0 दूसरा है 0 से 3 तो माइनस 1 से लेके 0 तक add कर दिया और 0 से लेके 3 तक add किया ओके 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 दिखे हाँ पे क्या चल रहा है इस लोगों ने function बनाया है y1-y2 and y1-y2 तो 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 ये क्या है भाई y1-y2 0 से लेके minus 1 से लेके 0 और 0 से लेके 3 तक y1-y2 ये क्या चेकर रहे है भाई छोड़िए उनके तरीके को ये कुछ यहाँ पे गरबड समझ में आ रही है तो आपको करना क्या है मैं सीधे लिख देता हूँ देखिए minus 1 से लेकर के 0 तक कौन सा लाइन integrate करोगे yab yab फिर 0 से लेके 5 तक किसका area shaded लोगे यहाँ तक आएगा पूरा area shaded बोलिए सनो किसका लोगे ybc का ybc from 0 to 3 अब जब यह total area आ जाएगा तो इसमें से यह जो एरिया नीचे बन राइस को क्या करो कि माइनस तो माइनस माइनस वन से लेकर के 3 वाई एसी डन एनी प्रब्लम अरे लाइन का फॉर्मूला यह दो पॉइंट दिये ना तो यह वाला फॉर्मूला लगाना आपको आपके पास आ गया है बट डरने की कोई बात नहीं है y square less than or equal to 6 x है तो सबसे पहले आप इसका equal वाला पार्ट पकड़ो तो y square equal to कितना हो गया 6 x और ये देखिए x square plus y square equal to 16 a square तो इसका equal वाला पार्ट पकड़ो तो ये भी क्या बन गया अपने पास तो ये दिख रहा है पहरा बूला और ये दिख रहा है circle दोनों को solve कर दो तो आपको point मिल जाएंगे दोनों एक दूसरे को कहां पर लड़ मर रहे हैं देखिए ये दोनों काट रहे हैं 2a पर और किस पर माइनस 8 पर ओके x की value 2a और x की value माइनस 8 तो भाई आपन को तो आपन को तो positive side x square plus y square equal to 16a square हाया ना तो इसकी radius किती होगी x square plus y square equal to 4a का whole square अब आपके पाथ जो circle जो पैरा बूला जा रहा है उसका नाम है y square equal to 6a x y square equal to 6a x जो पैरा बूला जाएगा वो इदर से जाएगा तो जान दो यह जा रहा है पैरा बूला चला गया y square equal to 6a x चला गया अब अपन को निकालना है कि इसके बीच का area क्या होगा तो देखो यह cut point अपन को निकालना निकाला तो यह cut point दो चीज़ें है एक आया 2a और एक आया भाई प्लस आंगे वाला जो area shade करने में किस ने मदद करिये है circle ने तो y किसका use होगा और dx dx जिंदाबाद और प्लस लगा लो integrate कर दो बो clear है last में काय का multiply to का क्योंकि जो उपर है वो नीचे है समझ में आगे ना इतनी बढ़िया calculation दी हुई है एसे question को छोड़ना मतलब महापाप समझ गया ना इनको जरूर करिए इतनी प्यारी calculation दी गई है जहां पर गलती होगी आपको एक moment पता चलेगा है ना बहुत अच्छे तरीके से चलिए next question करते हैं compute अच्छा एक चीज मैं बताना भूल गया है यहां पर यहां लेस था इसका मतलब क्या होता है यहां पर लेस लिखा हुआ था लेस का मतलब होता है अंदर का लेस का मतलब होता है क्या अंदर का जैसे मैं आपसे कहूँ y square equal to 4x है तो y square equal to 4x मतलब यह इसके ऊपर का reason अगर मैं कहूँ y square less than 4x मतलब इसके अंदर का area इसके अंदर का area तो less लिखा मतलब इन नोनों का common area निकालना है बात वही है इन नोनो का common area, अंदर का area, समझ मैं आया? बट अब एक चीज़ सुन लो, अगर कहा होता, एक कर्व का बाहर का, एक कर्व का अंदर का, जैसे मान लो ऐसा लिखा होता, कि circle के बाहर का और पेरावूला के अंदर का, ये circle होता, और ये पैराबुला होता समझ आया ना सर्कल के बाहर का पैराबुला के अंदर का और साथ में कोई लाइन भी दे दी होती समझ आया ना ये लाइन है सपोज X equal to 3 X equal to 3 तो less than 3 मतलब लाइन के भी अंदर का फिर आपको कौन सा एरिया निकालना पड़ता ये एरिया क्यों क्यों क्योंकि ये सर्कल के कहा है बाहर के अंदर बाहर पैराबुला के कहा है और लाइन के कहा है अंदर है तो ये ध्यान में रखना अगर high level के questions में ये भी पूछा जा सकता है इस तरीके का एरिया डॉंट वरी जब आएगा तो देखेंगे उसको भी चलिए compute the area by the lines ये देखो भईया किती line दिये है तीन yes or no randomly तीन line बनेगी yes or no एक और line ले लो एक होगी दो होगी मानलो ये तीन line बन गई है अब ये रेखिए 1.A 1.B और 1.C तीनो पॉइंट का ये find कर लोगे अब पुरानी चीज़ों को भूल जाओ किवल A.B.C को यदि आप देखो पुरानी चीज़ों को भूल करके अगर आपके वल A.B.C को देख रहे हो तो ये B.P है ये A.P है और ये क्या पॉइंट है C.P है A से लेके B तक का area ये shade होगा कि नी होगा बोलो ये सौनओ A से लेके sheet तक का area ये वाला shade होगा कि नी होगा बोलो अगर टोटल में से आप B.C तक का area माइनस कर देएंगे तो answer आ जाएगा ना तो बस पहले आपको line की questions दी गई है इनसे आप पहले दोनों को solve करके सब को point निकाल लो A क्या है B क्या है C क्या है और तीनों का एक roughly diagram बन जाएगा बन जाएगा यह आपका बन गया roughly diagram clear है अब थोड़ा जुगार अलग लगने वाली है भाई साब देखिए यहाँ पर यह जो point आ रहा है यहाँ पर यह जो diagram आ रहा है और यह point आ रहे है तो अब इसमें X के along आप integrate मत करिए क्योंकि जो पूरा का पूरा function है Y में आपको area देगा X में अगर करोगे तो देखो यह नीचे भाग रहा है दिक्कत करेगा तो Y के along integrate करो पहले यह वाली line का area निकालो देखो भाई सब कहा तक का यह आपके पास जो है यह सबसे पहले इधर तक का area निकालो सबसे best यह देखे तो यहाँ पर Y की value किती है minus 1 और Y की value किती है यहाँ पर 3 बुली हाया ना तो भाईया minus 1 से ले करके 3 minus 1 से ले करके 3 जो है minus 1 से ले करके 3 तक का area wait wait minus 1 से ले करके 3 तक का area आपके पूरा लेंगे तो यह पूरा shade करेगा कि नहीं करेगा बताइए कहो यार minus 1 से ले करके 3 तक का area यह पूरा shade कर देगा तो minus 1 से ले करके 3 तक का area अपने shade कर दिया है इसमें पूरा आ गया है इसमें से हमको 2 area को निकालना है एक इसको हटाना है और एक इसको हटाना है कईए yes की no तो इसमें से हम 2 area minus करेंगे तो चलिए minus 1 से लेके 3 ये वाली line का area तो कर दिया इस वाली line के लिए y कितना हैगा x निकालना पड़ेगा तो x to x equal to कितना हो जागा 7 minus y so x equal to हो गया 7 minus y upon 2 ये देखिए done अब देखो जी ये area है अब इसमें से हमको 2 area minus करने है एक ये minus करना है और एक ये minus करना है इसकी limit क्या है minus 1 से लेके 1 minus 1 से लेके इसका मैं y निकालता हूँ 2 minus 2 y को हमको सब्ट्रैक करना पड़ेगा यहां पर रिखे 2 minus 2 y को हाँ ये minus लिखा नहीं है इसने देखो बट आंगे पता चल रहा है कि इनोंने सब्ट्रैक किया है यहां पर minus लगे का बोलो हाई ना 2 constant बोलो हाँ और minus 2 का integration कितना होगा minus 2 y क्या हो गया प्लस तो यहां minus लगाना है भाई साब भूल गया है बटा अंसर में minus होगा की नहीं होगा मुकुल बोलो ओके so 2 minus 2 y तक का area minus करूँगा तो best तरीका है भाई जिसको आंगे लिखना उसको आंगे लिख दो तो मैं लिखता हूँ minus 1 से लेके 3 तक yes or no इसको मैं माल लेता हूँ y2 क्या माल लेता हूँ y2 तो minus 1 से लेके 3 तक बोलो किसका y2 तो है मगर x2 आना पड़ेगा क्योंकि function y का है x2 dy बोलो yes or no फिर ये वाला जो part है आपको minus करना पड़ेगा कि नहीं करना पड़ेगा तो minus 1 से लेके क्या 3 तक minus 1 से लेके 3 तक अब इसका x बनाओ भाई साब तो इसका x इदर आएगा तो y minus 1 तो क्या हो जाएगा y minus 1 dy clear और ये आगया y minus 1 और इसको भी हमें minus करना पड़ेगा ये last वाला तो ये इसको minus कर दिया ठीक है ना थोड़ा सा complex है करना पड़ेगा time देना पड़ेगा और यहां पर बस एक गलती थी यहां पर minus नहीं लगा था समझने आया ना तो कुल मिला के minus 1 से लेके 3 वाले पार्ट को add कर दो और इन दोनों को क्या कर दो minus कर दो बस done हो गया simple बड़ यह देखना पड़ेगा कि आपको y-access में लेना कि x-access में लेना अगर आप x-access में लेने तो आपको बहुत सारी दिक्कते आएंगी बहुत दिक्ते आएंगी पहले आपको total यह area बनाना पड़ेगा तो यहां तक आएगा ओके फिर इसके बाद देखो x-access में लेना आपको यह दिक्कते आएंगी देख लो एक बार सबसे पहले आपको इस line का area लेना पड़ेगा तो आप यहां तक area निकालोगे बोलो हाँ यह यहां तक आपका area निकलेगा इदर आप फिर इसके बाद आपके यह वाली line आएगी तो आपको यहां तक का area निकालना पड़ेगा positive side का क्योंकि अगर आप negative add कर दोगे तो minus कर देगा उसको समझगे ना तो आपको यहां तक का area निकालना पड़ेगा यह यहां तक का area निकालना चाहते है माइनस बहुत सारे cut point find करने पड़ेंगे तो काफी सारा मेहनत आपकी बढ़ गई है तो उस तरीके से मत जाएए वाई के फॉर्म में integrate करिए अगला कोश्या निके 21 find the area bounded by the curve यह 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 तीन लाइने है बोले yes or no तो सबसे पहला काम क्या find करना है तीनों का cut point बोलो yes or no तीनों का cut point find कर लिया देखिए एक है minus 1 एक है 0 minus 1 x की value x की value यहां पे 0 x की value किती 3 yes तो क्या करेंगे minus 1 से लेके 0 तक बोली yes or no फिर 0 से लेके कहा तक 3 तक और दो lines के area में से 30 line के area minus करेंगे बोलिये 30 line का area यह should do गख की नहीं होगा तो यह वाला areaía minus करेंगे minus 1 से लेके 3 तो मैं small में लिख देता हू हूंँ पहला area minus 1 से लेकЕ 0 दूसरा area 0 से लेके 3 बोलो yes और minus जो करना है minus 1 से लेके 3 चलोँठेग करते हैं यह देखो minus 1せて 0 से लेके 3 और माइनस करेंगे माइनस वन से लेके सब के वाई बना लोगे सब के वाई बनाना पड़ेगा वाई तो दिये हैं बनाना नहीं है पॉइंट फाइंड करना इस बार है ना बढ़िया कोश्चन बहुत ही प्यारा कोश्चन है जरूर करिए चलिए और इसका आंसर तो देखो अब सोच रहोगे सर इसके लिए कोई शॉट ट्रिक तो भाई इसके लिए कोई शॉट ट्रिक काम नहीं करती है है ना ऐसे कॉस्चन अगर एक्जाम में आते तो आपको करना ही पड़ेगा लेओ सब्सक्राइबht अब यहां पर आपको कोश्च दिया गया भी है on Clay from 0 2 2 542 अब चुआज एक चीज देखो आपके पास जो कॉस्च जाता है क्उसक्स का हम्पलिटूट कितना होता है इसका वन होता है कितना होता है lens One तो आप इसको मेरा तुक्का ही कहलो क्योंकि अपन को जो पता है वो वाई कॉल टू कॉसेक्स को पता है कि इसका आधे का वन होता है आधे का वन होता है ना तो एक्सलिए इसको डबल कर दिया तो मैं इसको कितना मा लेता हूँ 2 किता मन लेता हूँ है ना तो इसका एरिया किता हुआ बोलिए इसका इधर कभी 2 इधर कभी 2 टोटल कितना 4 और इसका भी किता हुआ 2 तो चार दो चार आठ हो गया तो देखता हूँ आठ हारा की नहीं आ रहा आए बात है बिल्कुल सही है शौट ट्रिक यहां पर अपलाई हो गई है ना अब लॉंग ट्रिक से देखते हैं क्वेस्टन कैसे करेंगे तो वही सिंपल मैथड़ है बाई टू कॉसेक्स है तो टू क ग्राफ इसके जाप ग्राफ y कोल टू मॉड एक्स प्लस वन तो अपने पास जो ग्राफ है y is equal to 1 प्लस मॉड एक्स प्लस वान ए ठीक है ना आपको कहरा इसका एरिया x equal to minus 3 से लेके plus 3 तक निकालना है and y equal to 0 y equal to 0 मतलब x-axis with equal to 0 मतलब x-axis ठीक है ना तो देखे y equal to mod x plus 1 कैसे बनेगा मैं सबसे पहले mod x plus 1 का graph बनाता हूं किसका बनाता हूं तो mod x plus 1 कहां पे टूटेगा x equal to minus 1 पे minus 1 पे because x plus 1 equal to 0 तो इसका graph कुछ इस तरीक जाएगा ये mod x equal to minus 1 पे बोली हाई न ये बन गया कितना mod x plus 1 का graph अब क्या देख रहा है इस graph को पूरा-पूरा किस से उठा दिया गया है एक से उठा दिया गया है कितनी से उठा दिया गया है एक से कैसे ये x plus 1 बनाया आपन ने और plus कितना 1 है मतलब इस graph को एक से उठा दो पकड़ करके इस graph को यहां ले आओ ओके बिलकुल उपर यह क्या है 1 है तो इस margin पे set करके इस graph को यहां ले आओ उठा करके यह आ गया तो यह बन गया भाई साब नया graph बन गया तो यह आ गया आपका graph y equal to mod x प्लस 1 अब यह area क्या चाहिए minus 3 to 0 minus 3 to minus 3 3 0 तो एक point आपके पास minus 3 और एक point आपके plus क्या plus 3 तो ध्यान से देखना यहां पर जो line काम करेगी वो कौन सी होगी mod x plus 1 जो है 1 के पीछे 1 के minus 1 के पीछे किस पे टूटेगा minus x plus 1 पे बोलो टूटेगा की नहीं टूटेगा अगर भूल चुके हो तो याद करो mod x plus 1 के दो values होते हैं एक होता है positive x plus 1 एक होता है negative x plus 1 positive x plus 1 कब होगा जब x greater than minus 1 x greater than minus 1 तो minus 1 के आगे कौन सा function लगेगा भाई साब x plus 1 और यहां पे लगेगा minus of x plus 1 तो चलो भाई फिर कि देर किस बात की तो एक अपने पास function लगया minus x plus 1 और दूसरा लगया बट अभी जल्दी माजी मत करना है यहां पे 1 लगा है क्या लगा है 1 क्योंकि function में उपर भी है तो इधर पे कितना add करोगे इधर पे कितना add करोगे तो इसकी पूरी कहानी कितने पे आ गई x plus 2 और 1 से 1 यहां क्या हो जाएगा cancel cable क्या बचेगा minus x तो चलिए limit लगाई पहले limit लगीगी minus 1 से लेके minus 3 तो minus 1 से लेके minus 3 किसका जादू देखने को मिलेगा minus x का यह देखिए और फिर अगली limit लगीगी minus 1 से लेके कहा 3 और किसका जादू देखने को मिलेगा x plus 2 का तो ध्यान से लगा करके area लगा दीजे answer आ जाएगा 64 square ऐसा question मुझे पसंद नहीं आना चाहिए जिसमें दिमाग भी लगेगा बच्चों का इसमें गलती क्या होंगी बच्चे यह तो करेंगे आज के इसका fourth part है यह आपके example problem का find the area of the region bounded by y axis y axis मतलब यह वाला part हाया ना y axis y equal to cos x मतलब यह वाला part y equal to cos x और x equal to sin x x equal to sin x कहां तक का area बोला 0 से लेके bye bye 2 तक यह लो भाई साब यह है 0 और यह है कितना bye bye 2 but अबन को common area निकालना है क्या निकालना है और दोनों को solve कर लो cos x और sin x को cos x और sin x कहां पर लड़ते हैं pi by 4 पे तो बोलो उपर कौन है cos x नीचे कौन है sin x तो 0 से लेके pi by 4 तक उपर कौन सा function cos x और नीचे 0 से लेके pi by 4 तक किसका तो यह देखे 0 से लेके pi by 4 तक cos x minus sin x समझ में आ गया answer कितना आता है root 2 minus कर लेंगे solve clear है न तो इसका answer आज़ेगा root 2 minus 1 done यह आपके लिए homework question है 25 यह आपको homework करके लिए कि आना है तो यह complete हमारा हो चुका exemplar का यह वाला session भी so thank you बच्चो जरूर sheet लगाई है इतने प्यारे प्यारे question है कि मेरा मन कर रहा है कि इसको एक बार और लगाऊ तो अब तो आप लोग को भी लगाना है और इसके answers आप लोग मेरे को भेजेंगे solve करके जरूर करिए बहुत प्यारी sheet है बहुत सारा confidence मिलेगा बहुत सारी learning मिलेगी बहुत कुछ सीखने को मिलेगा मज़ा भी आएगा Thank you so much for being with location and study zone Have a nice day